दोस्तों ये है हीरो की Splendor plus i three S B S six. Hero ने splendor plus में मोबाइल चार्जिंग की सुविधा दे दी है, जो कि एक नया फीचर्स है इस बाइक में। Hero splendor plus में पांच वेरिएंट आते हैं, नौ कलर का ऑप्शन दिया है और ये है ब्लैक बेस सिल्वर कलर। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिश में वाइजर मिल जाता है, जिसके ऊपर hero splendor plus का स्टिकर दिया है और साइड में आपको ग्राफिक्स की पट्टी भी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ। जैसा कि यहाँ से आप इसकी रोशनी को देख सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी दी गई है। और चलते हैं इसके नीचे की साइड में, तो यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हो और इसके फ्रंट वाले मडगार्ड के ऊपर आई बी एस का लोगो और यहाँ पर रिफ्लेक्टर भी दिया गया है। और यहाँ पर इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और यहाँ पर अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है, इसमें ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और सिल्वर कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसमें telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। तो अब हम बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको वही पुराना वाला मीटर कंसोल मिल जाता है जो कि एनालॉग टाइप का है। और यहाँ पर आपको जो है स्पीड देख सकते हैं और यहाँ पर आप जो है साइड स्टैंड की इंडिकेशन लाइट और I three S की इंडिकेशन लाइट दी गई है। और इसकी दूसरी साइड में फ्यूल का मीटर दिया गया है। यहाँ पर आपको जो है गियर की neutral light, engine malfunction और मैन हेडलाइट इंडिकेशन और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट दी गई है। और यहाँ पर आपको सबसे अच्छा फीचर्स मिल जाता है, इसमें आपको जो है मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की सुविधा मिल जाती है। आप अपने मोबाइल को यहाँ से चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको क्रोम की हैंडल बार रोड और यहाँ को आपको जो है वही पुराने वाले साइड मिरर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है लो बीम, हाई बीम और इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में I three S का और सेल्फ का स्विच दिया गया है। इसको साइड प्रोफाइल से देखें तो इसकी जो थीम है वो सिल्वर कलर की दी गई है और इसके जो ग्राफिक्स हैं वो भी सिल्वर कलर के देखने को मिल जाते हैं। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको एक बड़ा सा ग्राफिक्स मिल जाता है जिसके ऊपर हीरो की ब्रांडिंग दी गई है। और यहाँ पर आपको पावर स्टार्ट और प्रोग्राम वाईफाई की बैजिंग मिल जाती है। और इसके बैटरी पैनल पर splendor plus का थ्री डी में लोगो और I three S का स्टिकर दिया गया है ग्राफिक्स के साथ में। और इसके पीछे की साइड में अस्सी सौ अठारह का टायर साइज दिया गया है, इसमें ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और यहाँ पर five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक दी गई है इसके रियर की साइड में। और इसके सीट कॉल के ऊपर भी आपको ग्राफिक्स की पट्टी मिल जाती है सिल्वर कलर के साथ। इसकी सीट की क्वालिटी की बात करूं तो यहाँ पर आपको मीडियम क्वालिटी की सीट मिलती है। इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी मीडियम है, जबकि splendor plus का जो हंड्रेड मिलियन एडिशन है उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है वही पुराना वाला। और इसकी जो टेल लैंप है वही आपको जो है पुरानी वाली मिल जाती है। साइड में आपको इंडिकेटर भी मिल जाते हैं बल्ब वाले।
और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको ग्राफिक्स की पट्टी और सेम स्टिकर और ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके भी जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है वो नौ पॉइंट आठ लीटर की दी गई है। इसके पीछे की साइड में कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साडी गार्ड दिया गया है और यहाँ पर आपको सस्पेंशन और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट प्लेन के लिए। और यहाँ से आप इसके चैन सेट कवर को देख सकते हैं जो कि फुली मेटल का दिया गया है, जो कि फुली कवर्ड है। और इसके इंजन की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको इसके इंजन के ऊपर हीरो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको फोर स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट और इसके नीचे की साइड में साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दिए गए हैं। और इसके साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर दिया गया है और यहाँ पर आपको एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर आपको लेग गार्ड दिया गया है जो कि क्रोम फिनिश के साथ है। और यहाँ पर पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफ आई की बैजिंग मिल जाती है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें सत्तानवे पॉइंट दो सी सी का air cooled four stroke single cylinder O S C B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है eight point zero two P S की eight thousand R P M पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है eight point zero five N M का six thousand R P M पर। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में तो यहाँ भी आपको पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफ आई की बैजिंग मिल जाती है इसके टूल बॉक्स के ऊपर। और इसके हीरो की ब्रांडिंग यहाँ भी आपको मिल जाती है इसके इंजन के ऊपर। और यहाँ पर किक स्टार्ट का लीवर और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर ब्रेक पैड दिया गया है जो कि सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से बनाया गया है। यहाँ पर आपको एक कैटेलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है जिसके ऊपर एक मेटल की प्लेट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर और यहाँ पर स्पार्क प्लग दिया गया है इसके इंजन के हेड के ऊपर। और यहाँ से आप इसके जो है कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम को देख सकते हो, जैसा कि ये सेटअप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो, इसके ऊपर एक लंबी सी क्रोम की प्लेट देखने को मिल जाती है। इसके एग्जॉस्ट में भी आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का और इसके इंजन का आपको साउंड सुना देता हूँ। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि जो बाइक है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ से आप इसके इंजन का साउंड नोट कर सकते हो। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसके इंजन का जो साउंड है उसको और सुन सकते हो, आपको इसके इंजन का साउंड कैसा लग रहा है। अब आप यहाँ से जो है इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड सुन सकते हो। तो अब मैं बात करूँ इस बाइक के माइलेज के बारे में, तो इस बाइक में आपको पैंसठ किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है लोकल में। और आप इस बाइक को सिटी या हाईवे पर चलाते हैं इकोनॉमी जोन में चालीस से पचास की स्पीड में, तो ये बाइक आपको सत्तर से पचहत्तर किलोमीटर का आसानी से माइलेज दे देती है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसकी ऑन रोड कीमत की। तो स्प्लेंडर प्लस के I three S model की ऑन रोड कीमत है तिरासी हज़ार पचास रुपये। यह ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है साइनोशोर हीरो मध्यम ग्राम कोलकाता शोरूम की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का हीरो स्प्लेंडर प्लस का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you दोस्तों।